बहुत ही बड़ी और भव्य विशाल कोठी है। इसको चारों तरफ देखो भाई, अब तो साफ सुथरे से तरह रखे हैं, ऊपर कट कट करने जाली बना रखे हैं। जो ये एक वस्तु कला होया करती जो अंग्रेजा के समय में देखने को मिली थी। जितनी भी इमारत बनी थी, चाहे कोलकाता की हो, दिल्ली में हो। नमस्कार दोस्तों, अभी हम लोग हैं गांव खुंगा, जो जींद से 10 किलोमीटर दूर है भाई। उसमें आपने सुना होगा खुंगा कोठी, जो जींद रियासत के अंदर एक राजा हुए हैं, राजा रणबीर सिंह। उन्होंने 1870-80 के दशक में एक कोठी का निर्माण कराया था, जो भव्य और विशाल कोठी है बिल्कुल। उसमें आप लोगों ने आज दिखावेंगे किस तरह से इसका निर्माण कराया गया था और जो जिसका ऊपर कारीगरी की गई है वो पूरी की पूरी कारीगरी आज भी बिल्कुल देखने को मिला है इस कोठी में। चलो भाई आप लोगों ने दिखावांगे जो कोठी है 1870-80 के दशक में इसका निर्माण कराया गया था। और देखो भाई बहुत ही बड़ी और भव्य विशाल कोठी है। इसको चारों तरफ देखो भाई, अब तो साफ सफाई भी कर रखी है। पहले हम लोगों ने कई वीडियो देखी थी, इसमें यहाँ पर बहुत सारा डंगा हो रहा था, लेकिन अब साफ सफाई कर रखी है इसकी। ये है इस कोठी का जो है मेन पॉइंट। यहाँ पर राजा का जो रथ मान के चलो वो उससे में होया करता, और रथ उरे रुकया करता है कने। उसके बाद फिर इसके अंदर एंट्री होया करती, जो यह विशाल और भव्य कोठी का निर्माण कराया गया है। देखो नवोदय विद्यालय भी भाई 10 साल से पहले यहाँ चला था, लेकिन अब तो बंद हो गया है। पीछे उसका निर्माण कर दिया है नवोदय विद्यालय का। देखो भाई बिल्कुल इसमें कई वीडियो में देखने को मिला भाई 350 से ज़्यादा दरवाजे हैं। तो देखो भाई बिल्कुल चारों तरफ दरवाजे हैं और जो चौखट है देखो बिल्कुल काठ की चौखट है। एक समय के हिसाब से भाई ये अब तो टूट फूट हो रही है इसमें काफ़ी, लेकिन जो पूरा का स्ट्रक्चर है इस कोठी का आज भी वैसे के वैसे है बिल्कुल। देखो भाई देखो टूट फूट तो हो रही है क्योंकि काफ़ी समय हो गया है, लेकिन बनावट है जो देखियो भाई विशाल है बिल्कुल, काफ़ी ऊंची है। और उस समय भी डाट का निर्माण, मतलब डाट की है इसके ऊपर जो छत लगा रखी है, लेंटर उस समय नहीं होया करते बिल्कुल। इसकी जो चिनाई है चुन्ना में इसकी पूरी की पूरी चिनाई है चुन्ना में। देखो भाई ये कि जैसी अंदर आवा हाँ तो एक बड़ा हाल है इसके अंदर, देखो चारों तरफ दरवाजे हैं। और उसके बाद आगे चले जावा तो देखो देखो एक ये गैलरी है, इस गैलरी के दोनों साइड दरवाजे हैं, उस साइड भी दरवाजे हैं, उस साइड भी दरवाजे हैं। और पीछे है जो कमरे हैं लगातार 5 से 6 कमरे। उस समय जब 1870-80 के दशक में अंग्रेज़ों का समय था, अंग्रेज़ों को भाई सुनने में आया कि जो राजा जींद रियासत के राजा थे रणबीर सिंह, उसके साथ जो अंग्रेज़ अधिकारी या फिर उनके रुकने के लिए इस कोठी का निर्माण किया गया था। देखिए अलग अलग बिल्कुल एक होटल की तरह अलग अलग कमरे हैं। देखो भाई कमरे। और जो आज की कोठियों में बनाया जाओ भाई देखो ये इस तरह का मतलब स्टोर स्टोर रूम, पहले भी भाई स्टोर रूम होते थे। देखिए बिल्कुल निकाल रखा है। और ये ऊपर पैड़ी है, चलो इसके ऊपर चलांगे, आप लोगों ने दिखावांगे। देखो भाई
प्रदीप फिर आ बैठ जा एक मिनट।
मेरे लिए टोल चलाऊंगा। चल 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 चल।
देखो भाई ये इसके अंदर पैड़ी है और जो पैड़ियों के ऊपर देखो भाई डाट डाट बांध रखी है इसके ऊपर भी, पैड़ियों के ऊपर भी देखो भाई घूम कर इस तरह बहुत ही बढ़िया और विशाल कोठी जो आज तो लगभग खंडर ही बन चुकी है। और देखो भाई, देखो भाई कोठी के इस साइड है, इस साइड देखो भाई कितनी बढ़िया कारीगरी है। ईंटों को तोड़ तोड़ के, मतलब ईंटों को तोड़ तोड़ के बना रखी है। और जो झाकी जंगले हैं उनको ऊपर देखो किस तरह से बाहर ये निकाल रखा है ताकि इसके अंदर जो पानी है बारिश में पानी अंदर ना जाए। बहुत ही बढ़िया कारीगरी। देखो इसके अंदर भी निकाल रखी ईंट, बाहर किस तरह निकाल रखी है।
पत्थर दिखा पड़ गया
देखो भाई कौन सा, देखो भाई ये पत्थर है, इसके अंदर पत्थर लगा रखा है और साथ में लोहा भी है इसके आगे को जो पैड़ियों में है।
ये बढ़िया पत्थर। अलमारी दिखा दे प्रदीप
और देखो भाई ये अलमारी इसमें सामान रखने के लिए बिल्कुल सीढ़ियों से लगते ही। और ये एक बड़ा कमरा आ गया, सीढ़ियों से ऊपर चढ़ते उस साइड दो तीन कमरे और भी हैं आगे। और ये आप लोगों को बाहर का व्यू दिखाऊंगा इसका। देखो भाई कितना बढ़िया बना रखा था। इसके चारों तरफ है जो एक ये मतलब कि जिस तरह से ग्रिल लगा हुआ है तो आप स्टील की लोहे की, लेकिन उस समय में ईंटों से बना रखी है इसके चारों तरफ। देखो यह कोठी है, कारीगरी देख लो भाई एक नंबर की कारीगरी है। साथ में काठ काठ की भी लगा रखी है। ऊपर ईंटा की देखो किस तरह ईंट तरह से रखी है, कितना समय लगा लगा होगा उस टाइम पे इस तरह की कारीगरी। अठारह सौ सत्तर अस्सी के दशक में इसका निर्माण हुआ था, जो राजा रणबीर सिंह के समय में।
प्रदीप ये दिखा दे मोटी देख लंबी।
और देखो वो उस समय में ईंट कितनी बड़ी ईंट होया करती, देखो लगभग एक फुट एक फुट के आसपास की ईंट है जो इसको ऊपर को पूरा का ऊपर को लगा रखी है। और देखो भाई ये एक कमरा है ऊपर है जो वो मत, आप मान कर चलो भाई बीस से पच्चीस फुट ऊंचे इसकी छत लगा रखी है, बीस से पच्चीस फुट। और कड़ी गाटर देखो भाई बिल्कुल कोई जंग नहीं लग रहा है आज इसके ऊपर को। और जो कड़ी है नू की नू है आज भी। और उसका भाई सैल सुल की उस समय जो लकड़ी आया कर दी, कोई डिमक डामक नहीं है इसमें।
यहाँ दिखा दे दिखा दे यहाँ दिखा मजबूत हाँ।
और देखो भाई ये लकड़ी की है जो फिटिंग कर रखी थी इसमें झांकियाँ में, आज भी बिल्कुल वैसे की वैसी है भाई। बहुत ही बढ़िया लकड़ी यूज कर रखी है इसमें पूरी की पूरी में। देखो भाई, और आप लोगों ने इस साइड भी दिखाना चाहेंगे, एक कमरा ये आ गया है और एक कमरा ये है इस साइड है जो, मतलब बहुत बड़ी और विशाल कोठी है यार, जो राजे महाराजे करते। ये पानी की व्यवस्था है इस साइड, यह उद्दी बना रखी है और नहाने का सिस्टम रहा शायद। और इस साइड
रहने दे रहने दे। ईंट निकल गया तेरा पुराना सिस्टम है।
देखो भाई, बहुत ही बढ़िया और विशाल कोठी जो राजा रणबीर सिंह के समय में इसका निर्माण हुआ था, जो जींद से 10 किलोमीटर दूर गांव खुंगा में जो नहर है, नहर के ऊपर यह इसका बनाया गया था, बिल्कुल नहर के ऊपर। देखो भाई ये लोहे का भी लगा रखा है इसके ऊपर। देखो भाई यह कोठी है जो 10 किलोमीटर दूर गांव खुंगा में जो राजा रणबीर सिंह के समय में इसका निर्माण किया गया 1870-80 के दशक में। बिल्कुल आज तो लगभग खंडर ही बन चुकी है। पहले जो भारत सरकार के ने इसको एक हॉस्टल के रूप में यूज करा, जो नवोदय के बच्चे यहाँ पर रुकते थे, रहते थे, लेकिन आज तो लगभग इसमें टूट फूट हो चुकी है और खंडर ही बन गई है। या देखो भाई बहुत बढ़िया कारीगरी ईंट है जो इसका मैं यूज करी गई है, पक्की ईंट। और देखो भाई किस तरह से तराया सर के ऊपर कट कट करने जाली ही बना रखी है। जो ये एक वास्तुकला है करती जो अंग्रेजा के समय में देखने को मिली थी, जितनी भी इमारत बनी थी, चाहे कोलकाता की हो, दिल्ली में हो, और या जींद के अंदर जो कोठी बनी थी इसमें भी यह वास्तुकला देखने को मिली थी। चलो भाई इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें भाई, और भी जिस तरह की इमारत कहीं आसपास होगी तो हम लोग आप लोगों को दिखाने का काम करेंगे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।